डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बी एस सिक्स सेमेस्टर यानी कि बी छठे सेमेस्टर के भूगोल यानी कि जियोग्राफी के प्रथम प्रश्न पत्र के most important question and answer के बारे में। आप सभी को जैसा कि मालूम है कि सिक्स सेमेस्टर में पर सब्जेक्ट के दो पेपर होते हैं, तो इसी तरह भूगोल के भी दो पेपर होंगे, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में भूगोल के प्रथम प्रश्न पत्र से जुड़े जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और उसके उत्तर है वो मैं आपको प्रस्तुत करूँगा और वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, तो कंप्लीट देखते रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है कि खनिजों का महत्व बताइए, ठीक है। तो जो खनिज होते हैं उसके बारे में आप लोग खनिज नाम तो सुना ही होगा ना, अभी समझ जाएंगे, ठीक है। तो खनिज का महत्व क्या है, इसके इम्पोर्टेंस क्या है। उत्तर लिखना है कि वर्तमान युग में खनिज पदार्थों का महत्व बहुत अधिक है, क्योंकि जिस देश में खनिज पदार्थों का अथाह भंडार उपलब्ध है वही देश आज विश्व में सबसे अधिक आर्थिक, औद्योगिक और व्यापारिक उन्नत करने में सफल हो सका है। जैसे कि संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस, Ukraine, England, Germany, France, Belgium और जापान ऐसे ही राष्ट्र हैं जिन्होंने अन्य देशों की अपेक्षा अधिक उन्नत की है, मतलब कि सबसे ज़्यादा विकास किया, सबसे ज़्यादा पैसा कमाया, फाइनेंशियल के मामले में स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। आधुनिक सभ्यता बहुत अंशों तक खनिज पदार्थों पर निर्भर है। कृषि उद्योग, ठीक, कृषि उद्योग, परिवहन और संदेह संदेश वाहनों आज सभी का विकास खनिज संपदा पर ही अवलंबित है। खनिज पदार्थों की खोज के कारण ही आज विश्व के उष्णतम मरुस्थल पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया, सऊदी अरब तथा ठंडे मरुस्थल विशेषकर अलास्का का आर्थिक विकास संभव हो सका है, ठीक है। मेन वजह क्या है? खनिज। खनिज तत्वों की वजह से किसी भी देश की इकोनॉमिक्स प्लस उस देश की जो फाइनेंशियल है वो स्ट्रॉन्ग हो जाती है, क्योंकि वो कोई भी चीज़ कम दाम पर निकाल कर अधिक दाम पर बेचते हैं, इस वजह से उनकी जो पूरी तरह स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं फाइनेंशियल रूप से, ठीक है। तो खनिज तत्व का बहुत ही महत्व है किसी भी देश के लिए। तो खनिज तत्व में आप लोगों को जानकारी होनी चाहिए। खनिज तत्व में वही सब चीज़ें आती जो खोद कर निकाली जाती है, जैसे कि चूना हो गया, ठीक है, पत्थर हो गया, ठीक है, और चूना हो गया, पत्थर हो गया, कोयला हो गया, ठीक है, ओके। तो इस प्रकार की जो चीज़ें होती है, कोयला, पत्थर, चूना और मैं आपको बता जस्ता, लोहा, ठीक है, ये सब क्या है जो खनिज तत्व मतलब कि कहीं पे खोद कर निकाले जाते हैं, ठीक है। तो ये सब आता है, तो ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला है कि लंबे समय तक परिवर्धनीय संसाधन कौन से होते हैं, तो जान लीजिए वे ये वे संसाधन हैं जिन्हें विज्ञान के सहारे एक लंबे समय तक उपयोगी बनाए रखा जाता है अथवा उनकी गुण वृद्धि की जा सकती है। यथा भूमि की उर्वरक शक्ति को जल आदि देकर उपजाऊ उपजाऊ बनाए रखा जाता है। संरक्षण द्वारा मछली, जीव जंतु और वनों को सुरक्षित रखा जाता है, ठीक है। उनको हम बोलेंगे परिवर्धनीय संसाधन। ध्यान रखेंगे। अगला कि मानवीय संसाधन किसे कहते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान रखेंगे। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि प्राकृतिक संसाधनों के अतिरिक्त मानव संसाधन भी महत्वपूर्ण है, यानी कि प्राकृतिक संसाधन भी होते हैं और मानवकृत संसाधन भी होते हैं, ठीक है। तो जिस प्रकार प्राकृतिक संसाधन अपना अपने क्षेत्र में या फिर अलग अपनी पहचान बनाते हैं, अलग इनका यूज है, उसी तरह मानव संसाधन भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि बिना मानव श्रम के प्राकृतिक संसाधनों का कोई मूल्य नहीं है। मानव ही अपने वातावरण में परिवर्तन कर उसमें पाए जाने वाले पदार्थों को अपनी आवश्यकता के लिए उपयोग में लाता है, मतलब अपनी ज़रूरत के अनुसार उसको प्रयोग करता है, यूज करता है। उसी के परिश्रम के फलस्वरूप आज विश्व में कहीं कृषि वस्तुओं का उत्पादन किया जाता है तो कहीं खनिज पदार्थों का दोहन किया जाता है और कहीं निर्माणी उद्योग का विकास संभव हो पा, हो पाता है या फिर हो पाया है। पृथ्वी पर प्राप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग करने के लिए मानव के विचार, उसके संगठन और श्रम सभी की आवश्यकता होती है, ठीक है, जिसको हम लोग मानवीय संसाधन कहते हैं। और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, प्रश्न हम फंसेगा। अगला है कि खनिजों के शोषण को नियंत्रित करने के मुख्य कारक बताइए। तो खनिजों का मतलब वही हुआ जो कहीं पे खोद कर कहीं मतलब कि कोई मान लीजिए कि बहुत बड़ी खदान है या फिर बहुत बड़ी चीज़ें पत्थर की हैं, मतलब कि बहुत पहाड़े हैं, पहाड़ टाइप की कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपको, जैसे मैंने आपको बताया है, कोयला हो गया, जस्ता हो गया, लोहा हो गया, ये सब कहाँ पे, सब खोद कर निकाली जाती है भूमि के अंदर से, ठीक है। तो खनिजों का भूमि से शोषण कई बार वातावरण में प्रदूषण संबंधित समस्याओं को भी जन्म देता है, यानी कि उससे बहुत ही ज़्यादा हमारे वातावरण पर भी प्रभाव पड़ता है। अतः खनिजों का अंधाधुंध शोषण होने से संबंधित प्रदेशों के लिए अस्थायी रूप से पिछड़ेपन का भी कारण बन सकता है, ठीक है। तो इस बात को भी ध्यान रखेंगे। खनिजों के शोषण के लिए नियंत्रित करने के मुख्य घटक, ये क्वेश्चन आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट साबित होगा, तो इस बात को ध्यान रखेंगे। और साथ साथ में इसमें लिखेंगे इसी प्रकार अधिकांश खनिज विषम है, साथ ही उद्योग कच्चे माल पर कुछ स्थानीय मांग पर एवं अन्य कुछ विश्वव्यापी मांग अथवा उन्नत तकनीकी के अनुकूल वातावरण से ही विकसित हो सकता है। मतलब अगर आप किसी पत्थर को खोदेंगे, ठीक है, या फिर किसी ज़मीन को खोदेंगे, ठीक है, कहीं पर खदान उसको खोलेंगे तो कहीं ना कहीं उसका शोषण हो रहा है, ठीक है। तो इससे आपके वातावरण और आपके जो माहौल है, जो आपका एनवायरनमेंट है, उस पर इम्पैक्ट पड़ता है, ठीक है। तो इस प्रकार इसका उत्तर लिखेंगे, पूरा ध्यान से पढ़ लीजिएगा। अगला प्रश्न है कि अजैविक संसाधन कौन से होते हैं, भी महत्वपूर्ण, इसके बारे में भी जान लेते हैं। तो अजैविक संसाधनों के अंतर्गत धरातल, चट्टाने, वायु, हवा जिसको बोलते हैं, जल आता है, पानी, खनिज, ईंधन, धातुएं, भवन निर्माण के पत्थर आदि सम्मिलित होते हैं। किसके अंतर्गत? अजैविक संसाधन के अंतर्गत। मानव ने सदैव इनका उपयोग वस्तुएं बनाने के लिए या शक्ति की प्राप्ति के लिए किया है। मतलब कि इन सभी चीज़ों का जो प्रयोग है मानव ने किसी न किसी वस्तु को बनाने के लिए या फिर अपनी शक्ति को प्राप्त करने के लिए किया है। वायु न केवल उसके जीवित रहने के लिए अमृत तुल्य है, वरन इससे वायु शक्ति का तथा नत्रजन, नाइट्रोजन भी प्राप्त किया जाता है। जल का उपयोग पीने या कृषि के अतिरिक्त शक्ति प्रदान में भी किया जाता है, मतलब कि सिर्फ पीने के लिए और खेती की सिंचाई के लिए नहीं, और इसके अलावा कुछ शक्ति होते हैं शक्ति उत्पादन के लिए, ठीक है, जिसमें से पावर मिलती है उसके लिए भी किया जाता है। इन दोनों संसाधनों के बीच स्थिति ठीक है, या फिर आप लोग कह सकते हैं बीच स्थित मिट्टी की है, जिसके अभाव में ना तो पेड़ पौधे पनप सकते हैं और ना ही मानव को पौष्टिक पदार्थ ही प्राप्त हो सकते हैं। अतः प्राकृतिक संसाधनों में मिट्टी का महत्व भी सर्वाधिक होता है। ठीक है, तो इस प्रकार इसका परिभाषा लिखेंगे। जैविक, अजैविक और जैविक संसाधन दोनों महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। अब अगला प्रश्न आपको इस प्रकार देखने को मिल सकता है कि कुटीर व लघु उद्योग में अंतर बताइए। तो कुटीर उद्योग और लघु उद्योग के बारे में आपको ध्यान रखना है। तो पहले तो लिखेंगे कुटीर उद्योग के बारे में, इसमें दो चार परिभाषा, दो चार अंतर आपको लिखना जरूर है। तो पहला अंतर लिखेंगे, कुटीर उद्योग मुख्यतः परिवार के सदस्यों के सहयोग से चलाए जाते हैं, जबकि जो लघु उद्योग होते हैं, ये लघु उद्योग में सामान्यतः श्रमिक कार्य करते हैं, मतलब कि जो आम जनता यानी कि जो नौकर होते हैं या फिर जो, ठीक है, मजदूर लोग होते हैं, वो इसमें कार्य करते हैं। कुटीर उद्योग में मानव के हाथों का प्रयोग किया जाता है, यानी कि एक छोटे कार्य होते हैं जो घर पे कर रहकर किए जाते हैं, ठीक है, जिसको कुटीर उद्योग बोलते हैं, जिन ज़्यादातर महिलाएं जिनको करती हैं। और जो लघु उद्योग है इनमें उत्पादन मशीनों द्वारा किया जाता है, किसी चीज़ को बनाना है तो मशीन द्वारा किया जाता है, जबकि कुटीर उद्योग छोटे होते हैं, बिजनेस घर में लोग, महिलाएँ और जो फिर घर में रहकर कुछ करना चाह रहे हैं तो मतलब मानवीकृत होते हैं, ठीक है, तो मानव के हाथों द्वारा बनाए जाते हैं, जबकि जो लघु उद्योग यानी बड़े उद्योग होते हैं वो मशीनों के द्वारा बनाए जाते हैं। इस बात को ध्यान रखेंगे। इसी तरह आप कई सारे प्रमुख अंतर लिख सकते हैं। अगला प्रश्न है कि भूमिगत जल से क्या आशा है, तो इसके बारे में लिखेंगे कि भूपृष्ठ के नीचे पाए जाने वाला वह जल जो कि चट्टानों में छिद्रों, दरारों व परतों में स्थित होता है, ठीक है, और वो भूमि या फिर भौम जल, भूमिगत जल अथवा अधोभूमिक जल कहलाता है। तो इस प्रकार भूमिगत की परिभाषा लिखेंगे। भूमिगत जल की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। अगला कि हिमनद से क्या आशा है या फिर हिमनद के बारे में आप क्या जानते हैं, तो इसका उत्तर लिखेंगे पर्वतीय भागों में, यानी कि जहाँ पर पर्वत होते हैं जो बड़े बड़े, ठीक है, जो जहाँ पर आपको जिसको आप लोग बोलते हैं कि पहाड़ पर्वत, ठीक है, तो पर्वतीय भागों में ऊंचे स्थानों पर स्थित हिमटोपी या हिम क्षेत्र से हिमराशि जब, ठीक है, गुरुत्व के कारण निचले ढाल की ओर सरिता के रूप में प्रभावित होती है तो उसे पर्वतीय हिमनद कहते हैं, हिमनद कहते हैं। ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन प्रस्तुत है कि कृषि के मुख्य प्रकार कौन से होते हैं, तो यहाँ पर कुछ प्रमुख प्रकार रखे गए हैं जिनको आपको ध्यान रखना है। पहला कि प्राचीन भरण पोषण वाली कृषि, गहन भरण पोषण वाली कृषि, भूमध्य सागरीय कृषि और व्यापारिक अन्न उत्पादक कृषि, व्यापारिक फसल एवं पशुपालन, पौधे वाली कृषि, व्यापारिक एवं फलोत्पादन वाली कृषि। तो ये प्रमुख कृषि के प्रकार हैं जिनको आपको ध्यान रखना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। संसाधनों को वर्गीकृत कीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। हमने इस वीडियो में बहुत सारे क्वेश्चन इंक्लूड करने का प्रयास किया जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो, ठीक है। और अगला है कि उद्गमों उद्योग का आधार है, स्पष्ट कीजिए, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो इस पीडीएफ में बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रस्तुत हैं, जैसे कि सूखे से बचाव के उपाय क्या क्या हैं, ठीक है। हम ज़्यादा एक्सप्लेन अब मतलब कि अब ज़्यादा क्वेश्चन पे हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम आपको बता दे रहे हैं क्योंकि समय ज़्यादा है नहीं और थोड़ा समय की शॉर्टेज, इसलिए वीडियो को हम ज़्यादा लंबी नहीं करेंगे ना आपको ज़्यादा एक्सप्लेन करेंगे, बस आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दे रहे हैं, ध्यान से सुन लीजिए। अपक्षय बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, अपरदन कई बार आ चुका है, ठीक है। जब गतिशील शक्तियाँ यथा हवा, हिमानी, नदी, लहरें, भूमिगत जल आदि के द्वारा धरातल पर चट्टानों में तोड़फोड़ की क्रिया की जाती है तो उसे हम अपरदन कहते हैं, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न कई बार आ चुका। वर्षा सा क्या मतलब है, जो बारिश होती है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, हाई लेवल का है। वर्षा के प्रमुख प्रकार बताइए, चक्र, ठीक है, चक्रवर्ती वर्षा होती है, सन, ठीक है, संवहनिक वर्षा होती है, ठीक है, संवहनिक हर वर्षा होती है, पर्वतीय वर्षा होती है, इसी प्रकार की कई वर्षा होती है जिनके बारे में आप लिखेंगे। मुख्यतः तीन प्रकार की होती है। बाद में जनसंख्या पर क्वेश्चन आएगा, ठीक है, समुद्र तटीय मैदान पर टिप्पणी लिखी ऐसा क्वेश्चन आएगा। तो ये पूरी की पूरी जब क्वेश्चन आंसर की पीडीएफ है ये आपको हमारे Telegram व्हाट्सएप पे मिल जाएगी और Telegram व्हाट्सएप का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो वहाँ पर आपको WhatsApp Group का लिंक मिलेगा, उस WhatsApp Group पर आपको क्लिक कर देना और ज्वाइन हो जाना है। ज्वाइन होने के बाद आप हमें पर्सनल मैसेज कर दीजिएगा कि सर हमें ba 6th semester geography के फर्स्ट पेपर की पीडीएफ चाहिए क्वेश्चन आंसर वाली, तो आप जैसे मैसेज करेंगे तो आपको तुरंत के तुरंत पीडीएफ सेंड कर देंगे। तो आप अपने एग्जाम की तैयारी कर लीजिएगा इस पीडीएफ से, काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्प मिलेगी। कई सारे क्वेश्चन इसी पीडीएफ से आएंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे और आपको आपके एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा सफलता भी मिलेगी, ठीक है। और ये आपका अपना ही चैनल success2u है, तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। बाकी आपका जो एग्ज़ाम है उसके लिए ऑल द बेस्ट, और इस बात को ध्यान रखेंगे, सभी प्रश्नों का उत्तर देकर आएंगे, थोड़ा बहुत आप बना के भी लिखे लें, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सभी प्रश्नों का उत्तर देकर आएंगे, बस यही आप लोगों से हमारी गुजारिश है। बाकी मिलते हैं आपको एक और नई वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।